प्रशार में गया हूँ और विश्वास है पूरा मेहनत हम सब ने कि पूरी उमीद है पूरा विश्वास है कि एंडिया की सरकार ग्यारा तारी को जब परिणाम आएंगे एंडिया की सरकार बनेगी जनता दल उनाइटेट दो सीटों पर लोग जन शक्ति पार्टी एक सीट पर हम लोग चुनाव लड़ रहे हैं और भारती जनता पार्टी का भी वक्तब रखते हुए प्रधान राश्पती जी के अभी भाशन पर कि कोई कारण ही नहीं है ये प्रदर्शन करने का जिन विशों को लेकर ये प्रदर्शन किया जा रहा है वो विशे हैं ही नहीं निरंतर CA को लेकर प्रधान मंद्री जी तमाम सारे नेतास पे क्लारिफिकेशन दे चुके हैं कि इसमें किसी की नागरिक्ता नी चिनने वाली भारत के किसी भी निवासी को इसमें परिशान होने की जरूरत नहीं है और इन एंटिसिपेशन जिस तरीके से कि नागरिक्ता चीन ली जाएगी उसको लेकर अभी से जिस तरीके से ये सब महौल बना हुआ है ये मेरी समझ के परिया बट बहराल विपक्ष की कहीं ना कहीं बॉकलाहट भी है जिस तरीके से वो लोग को ब्रहमित कर रहे हैं क्योंकि अब बड़े मुद्दे उनके हाँ से निकल गए 35 नहीं रहा, 370 नहीं रहा, राम मंदर का अब कोई विशे नहीं है तो कहीं न कहीं उनकी बॉकलाहट है कि इस तरीके से जंदा को ब्रहमित करके शाहीन बाग का एक मुद्दा बनाया गया है, है नहीं है बट आज जिदिल्ली के चुनाओं खतम हो है, मुझे लगता असी के साथ दीरे-दीरे ये मुद्दा भी खतम हो जाएगा तेजस्वी आदम में सवाल पूशा है कि आखी बिहार को बजट में क्या मिला है क्यों नहीं कि इसकों मारत थारीफ कर रहे हैं बजट को तेजस्वी खेर जिस परिवार से आते हैं उनके घर में मुख्यमंत्री रहे हैं मुझे खागी शाद उनको जानकारी होगी बिहार का एक अपना भी बजट होता है और केंद्र सरकार से जब जब बिहार को जितनी भी जुरत पड़ी है वो केंद्र सरकार ने हमेशा दी है जब देश का बजट आता है जनरल बजट होता है पूरे देश भर के लिए होता है राज्य स्पेसिफिक बजट नहीं होता है बढ़ हाँ इतना जरूर विश्वास है जो हमारे मुख्यमंत्री को भी है और मुझे भी है कि केंद्र से बिहार को जिस जिस चीज के लिए जो जो आर्थिक मदद की जुरत होगी और निरंतर मेली होता है